गाइस, अगर आपके ईमेल में इस तरह से बहुत ढेर सारे नोटिफिकेशन आए हैं, जैसे मेरे ईमेल में इतने ढेर सारे नायका के नोटिफिकेशन आए हैं और आप इसे एक साथ डिलीट करना चाहते हैं, लेकिन आपको नहीं पता है कि आप इसे एक साथ डिलीट कैसे करें, तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। सो हे गाइस, मैं हूं सोनाली और आपका स्वागत है हमारे चैनल Technology smart support में। Without further delay let's get started. तो इसके लिए सबसे पहले हम अपने जीमेल ऐप को ओपन कर लेंगे। अब हमें जिस भी ईमेल को डिलीट करना है उसे इस पर टैप करके सेलेक्ट करेंगे। तो हम इस तरह से ईमेल को सेलेक्ट कर लेते हैं। अगर आपको सभी ईमेल को डिलीट करना है तो आप सेलेक्ट ऑल पर क्लिक करके एक साथ अपने ईमेल को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको डिलीट लिखा हुआ मिल जाएगा। डिलीट पर क्लिक करके आप इस ईमेल को एक साथ डिलीट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको आपके ईमेल को पूरा डिलीट नहीं करना है, सिर्फ किसी ऐप या वेबसाइट के ईमेल को ही डिलीट करना है, तो आप यहाँ से उस वेबसाइट या ऐप को सर्च कर लें। जैसे कि हम यहाँ पर नायका सर्च कर लेते हैं, क्योंकि हमारे ईमेल में नायका का नोटिफिकेशन सबसे ज़्यादा आया है। और अब जितने भी ईमेल होंगे वो सारे यहाँ पर नायका के ही शो होंगे। तो हम इस तरह से इस पर टैप करेंगे। उसके बाद ऊपर आपको सेलेक्ट ऑल लिखा हुआ मिल जाएगा। सेलेक्ट ऑल पर क्लिक करेंगे तो ये इस तरह से सभी ईमेल सेलेक्ट हो जाएंगे। फिर हम डिलीट पर क्लिक कर लेंगे और फिर उसी तरह फिर से एक ईमेल को सेलेक्ट करेंगे और फिर सेलेक्ट ऑल पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसे डिलीट कर लेंगे। इसी तरह से जब तक आपका ईमेल पूरा डिलीट नहीं हो जाता है तब तक आप इसी प्रोसेस को करें। तो अब ये ईमेल पूरा डिलीट हो गया है। आपको यहाँ पर नायका का कोई भी ईमेल शो नहीं होगा। इस तरह से आप अपने जीमेल ऐप से इतने सारे ईमेल को एक साथ डिलीट कर सकते हैं।